नमस्कार, TV27 देख रहे हैं आप। मध्य प्रदेश के बुलेटिन में आपका स्वागत है। शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ। सूत्रों के हवाले से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। पूर्व सीएम कमलनाथ को लेकर अटकलें तेज हो गई हैं। बीजेपी में शामिल हो सकते हैं कमलनाथ। सूत्रों के हवाले से यह बड़ा दावा किया जा रहा है। मध्य प्रदेश से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। पूर्व सीएम कमलनाथ को लेकर अटकलें तेज हो गई हैं। आज दिल्ली के लिए रवाना होंगे कमलनाथ, बीजेपी नेताओं से मुलाकात कर सकते हैं। सूत्रों के हवाले से यह बड़ा दावा किया जा रहा है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता कमलनाथ बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। सूत्रों के हवाले से ये दावा किया जा रहा है। आज दिल्ली के लिए कमलनाथ रवाना हो गए हैं। आपको बता दें, राज्यसभा का टिकट ना मिलने से भी वो कांग्रेस से नाराज थे, इस तरीके की खबरें सामने आ रही थी। लेकिन ऐसे में ये बड़ी खबर सामने आ रही है, बीजेपी में शामिल हो सकते हैं कमलनाथ। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं, पूर्व मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं मध्य प्रदेश के, और आज दिल्ली के लिए रवाना होंगे कमलनाथ, जहां पर बीजेपी नेताओं से उनकी मुलाकात हो सकती है। हालांकि ये दावा सूत्रों के हवाले से किया जा रहा है। सूत्रों के हवाले से ये बड़ी जानकारी सामने आ रही है मध्य प्रदेश में, जहां पर कमलनाथ बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। बड़ा दावा सूत्रों के हवाले से किया जा रहा है। कांग्रेस से उनकी नाराजगी आए दिन सामने आ रही थी, हालांकि इसको लेकर भी अटकलें तेज थी, लेकिन सूत्रों के हवाले से कहा जा रहा था कि कमलनाथ कांग्रेस आलाकमान से खासे नाराज हैं और आलाकमान से भी उन्हें मनाने की कोई खास कवायद होती हुई नहीं दिखी थी, जिसके बाद ये बड़ा दावा किया जा रहा है कि शायद वो बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। आज शायद उनकी मुलाकात बीजेपी के वरिष्ठ नेताओं से हो। दिल्ली के लिए रवाना होंगे कमलनाथ, जहां पर बीजेपी नेताओं से मुलाकात कर सकते हैं। सूत्रों के हवाले से ये बड़ा दावा किया जा रहा है। इससे पहले सोशल मीडिया अकाउंट Twitter पर कमलनाथ के बेटे ने वहां पर से अपना चिन्ह हटा लिया है। जो कांग्रेस का चिन्ह लगा हुआ था, जो पोस्ट था, उसको हटा लिया गया है। ऐसे में ये अटकलें और तेज हो गई हैं कि कमलनाथ शायद बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। जिस तरीके से कांग्रेस से उनकी नाराजगी जाहिर हो रही थी, सामने आ रही थी, बीजेपी में शामिल हो सकते हैं कमलनाथ। सूत्रों के हवाले से ये बड़ा दावा किया जा रहा है। बीजेपी नेताओं से उनकी आज मुलाकात हो सकती है, क्योंकि कमलनाथ दिल्ली के लिए रवाना होने वाले हैं कुछ ही देर में, जहां पर बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ नीरज श्रीवास्तव जुड़ गए हैं भोपाल से। नीरज, बड़ी खबर सामने आ रही है, सूत्रों के हवाले से ये बड़ा दावा इस वक्त का कि कमलनाथ दिल्ली के लिए रवाना हो रहे हैं, जहां पर बीजेपी के नेताओं से उनकी मुलाकात है और इसके बाद शायद वो बीजेपी में शामिल हो जाए।
देखिए, बिल्कुल जिस तरह से अगर हम पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ की बात करें तो काफी दिनों से उनकी जो नाराजगी है वो देखने को मिल रही है, क्योंकि जिस तरह से उनको पहले पीसीसी चीफ से हटाया गया और जीतू पटवारी को जो है कमान दी गई, उसके बाद उन्होंने जो है जिस तरह से जो जानकारी मिली है सोनिया गांधी से मुलाकात की, जिसमें उन्होंने राज्यसभा के लिए जो है टिकट की मांग की, लेकिन उनको वहां भी जगह नहीं मिली, तो जिसके चलते कहीं ना कहीं नाराजगी उनकी बढ़ती जा रही है और लगातार जिस तरह से वो अपने पुत्र Nakul Nath के लिए भी छिंदवाड़ा से टिकट की मांग करते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं देखा जा रहा है कि इस समय राम मंदिर के बाद से जो बीजेपी काफी उत्साहित जो है नजर आ रही है और बीजेपी को लगता है कि पूरी 29 सीटें इस बार मध्य प्रदेश की जीतेगी, जिसमें कि छिंदवाड़ा की लोकसभा सीट भी शामिल है, जिसका प्रतिनिधित्व जो है कमलनाथ के पुत्र Nakul Nath करते हैं। तो कहीं ना कहीं ये अटकलें अब काफी तेज हो गई हैं कि जो है पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ अब बीजेपी का दामन थामने वाले हैं।
नीरज, कांग्रेस का बहुत बड़ा चेहरा है कमलनाथ, काफी समय से उन्होंने कांग्रेस को संभाला हुआ है।
और अब वो जो है
ऐसे में पार्टी की हर तरह की जो खबरें हैं, अंदरूनी हलचल, उनकी जानकारी उनको होती है, तो बड़ा चेहरा है। ऐसे में जो नाराजगी सामने आई थी, क्या उसके बाद कांग्रेस आला कमान की तरफ से उनसे कोई बातचीत की गई थी, उनको मनाने की कोशिश, जिस तरीके से राज्यसभा का टिकट ना मिलने को लेकर भी उनकी नाराजगी सामने आ रही थी?
देखिए, जाहिर सी बात है, काफी बड़ा चेहरा है, पूर्व मुख्यमंत्री भी हैं, इसके अलावा केंद्रीय मंत्री भी रहे हैं और कहीं ना कहीं सांसद भी रहे, तो कहीं ना कहीं एक बड़ा चेहरा जो है कमलनाथ बने हुए हैं। और ऐसा नहीं, कमलनाथ का पूरा गढ़ जो छिंदवाड़ा है वो आज तक बीजेपी नहीं जीत पाई है, चाहे वो विधानसभा की बात की जाए या फिर जनपद की बात की जाए, नगर पालिकाओं की बात की जाए, तो वहां पर सिर्फ कमलनाथ का कब्जा रहता है। तो एक बड़ा चेहरा है जिससे कांग्रेस को काफी जो ज्यादा नुकसान देखने उठाना पड़ सकता है यदि कमलनाथ बीजेपी में शामिल होते हैं तो। हालांकि जिस तरह से ये अटकलें इसलिए ज्यादा तेज हो गई हैं क्योंकि कमलनाथ का 5 दिवसीय जो है छिंदवाड़ा दौरा था, उनको 5 दिन छिंदवाड़ा में जनता के बीच गुजारने थे, लेकिन अचानक ही चौथे पूरे 5 दिन भी नहीं हुए और वो अचानक वो दिल्ली उनको बुला लिया गया। अब ये देखने वाली बात होगी क्योंकि कमलनाथ जो है भोपाल से दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं और जिस तरह से जो तस्वीरें आप देख सकते हैं कि हेलीकॉप्टर से उन्होंने जो है उड़ान भर ली है दिल्ली के लिए। अब ये देखने वाली बात होगी कि शाम तक क्या जो है नतीजे सामने आते हैं। फिलहाल ये बाजार में जो है अटकलों का बाजार काफी गर्म है कि कमलनाथ कहीं ना कहीं जो है बीजेपी ज्वाइन कर सकते हैं। जी
नीरज, दिल्ली कमलनाथ आ रहे हैं और दिल्ली वो अक्सर आते रहते हैं, ऐसे में जो अटकलें हुई हैं कि आला कमान से उनकी मुलाकात हो सकती है और सूत्रों के हवाले से जो दावा किया जा रहा है कि शायद वो बीजेपी में शामिल हो सकते हैं, तो इसके पीछे कितनी सच्चाई आपको नजर आ रही है और क्या कुछ इसके पीछे की बड़ी वजह आपको लग रही है?
देखिए, जिस तरह से जो अटकलें का जो बाजार गर्म है और यदि हम राजनीतिक जो है घटनाक्रमों को देखें तो कहीं ना कहीं जिस तरह से इस समय जो लोकसभा चुनाव है वो पूरी तरह से कहीं ना कहीं बीजेपी के पाले में नजर आ रहा है और नरेंद्र मोदी के पक्ष में ही नजर आ रहा है पूरा लोकसभा चुनाव। और राम मंदिर बनने के बाद से जिस तरह से जो बातें सामने आ रही हैं कि अब बीजेपी कहीं ना कहीं एक सीट जो भी कम थी जिसको नकुलनाथ जिस पर काबिज थे छिंदवाड़ा की, वो भी बीजेपी के पाले में जा सकती है। तो कहीं ना कहीं एक ये डर भी उनको सता रहा है कि ऐसा ना हो कि एक सीट भी जो है लोकसभा की हाथ से चली जाए, तो कहीं ना कहीं बीजेपी का दामन थाम सकते हैं। उसका कारण जो है अपने बेटे का जो भविष्य उसको सुरक्षित रख सके। इसके अलावा जिस तरह से एकदम से उनको जो है पीसीसी चीफ की जिम्मेदारी से हटा दिया गया, राज्यसभा का टिकट नहीं दिया गया। तो कहीं ना कहीं जिस तरह से देखा जाए तो बीजेपी ने भी कहीं ना कहीं उनका स्वागत किया है। बीजेपी प्रवक्ता नरेंद्र सलूजा है जो कि एक समय में कांग्रेस में थे और कांग्रेस के बाद बीजेपी का दामन थामा, जो कि कहीं कभी कमलनाथ के काफी खास कहे जाते थे।
जी
उन्होंने भी एक ट्वीट किया है, उसमें लिखा है जय श्री राम और कमलनाथ जी की जो है फोटो पोस्ट की है। तो यानी कि कहीं ना कहीं उन्होंने अभिनंदन।
नीरज, कमलनाथ दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं, वो तस्वीरें भी हम अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं। लेकिन बड़ा सवाल यह है, कांग्रेस को मध्य प्रदेश में बड़ा झटका लगेगा, लेकिन आला कमान से बातचीत की कोई कोशिशें अभी तक हो रही हैं या बयान कुछ सामने आए हैं जिससे कि जो कांग्रेस में उनको तवज्जो मिली है क्या वही बीजेपी में मिल पाएगी? ये भी एक बड़ा सवाल है, क्योंकि बीजेपी इस समय केंद्र में है और प्रदेश में भी है, तो ऐसे में जो वर्चस्व उनका कांग्रेस में रहा है क्या वो बीजेपी में भी रह पाएगा?
देखिए, जाहिर सी बात है, जिस तरह से भी हम पिछले चुनावों की बात करें तो ज्योतिरादित्य सिंधिया जब बीजेपी में शामिल हुए तब ज्योतिरादित्य सिंधिया को लेकर भी इस तरह की अटकलें लगाई जा रही थी कि क्या बीजेपी में उनका वर्चस्व रहेगा, लेकिन बीजेपी ने अपना वादा निभाया, उनको राज्यसभा लड़ाया और उनको केंद्रीय मंत्री बनाया।
जी जी
तो कहीं ना कहीं कमलनाथ की भी यदि हम बात करें तो काफी एक बड़ा चेहरा है, काफी बड़े इंडस्ट्री भी है साथ में कमलनाथ, और राजनीति के मजे हुए खिलाड़ी हैं, क्योंकि उन्होंने काफी लंबे समय जो है कांग्रेस में राजनीति की है और लगातार सांसद केंद्रीय मंत्री रहे। तो जाहिर सी बात है, यदि बीजेपी में वो शामिल होंगे तो उनके साथ तमाम विधायक भी शामिल होंगे, कई सारे लोग उनके साथ शामिल होंगे और बीजेपी को एक बड़ा फायदा यहाँ मिलता हुआ जरूर नजर आएगा। लेकिन कहीं ना कहीं कांग्रेस के लिए ये काफी बुरी खबर है, क्योंकि कांग्रेस पहले से ही अपने संगठन को मजबूत नहीं कर पा रही है और ऐसे में इस तरह का बिखराव कांग्रेस के लिए पूरी तरह से खतरे की घंटी है। जी
बिल्कुल नीरज, मध्य प्रदेश में कांग्रेस में जिस तरीके से गुटबाजी सामने आ रही है और कांग्रेस में जो बिखराव होता हुआ दिख रहा है, लोकसभा चुनाव के लिए ये बहुत ही घातक कांग्रेस के लिए होगा। ऐसे में कमलनाथ के लिए जाना कितना बड़ा झटका कांग्रेस के लिए होगा अगर ऐसा होता है तो?
देखिए, जिस तरह से अभी कांग्रेस के बाद यदि हम लोकसभा की बात करें तो सिर्फ एक सीट कांग्रेस के पास है जो कि छिंदवाड़ा की है, और छिंदवाड़ा की वो सीट भी Nakul Nath के हाथ में है जो कि कमलनाथ के पुत्र है।
जी
तो कहीं ना कहीं यदि एक सीट भी कांग्रेस के हाथ से जाती है तो कांग्रेस का पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो जाएगा, यानी कि कांग्रेस पूरी तरह से कहा जा सकता है कि लोकसभा चुनाव की दृष्टि से खत्म मानी जाएगी। तो इसलिए कहीं ना कहीं सबसे ज्यादा खतरा कांग्रेस को इस पूरे निर्णय से होने वाला है कमलनाथ के। जी
नीरज, कमलनाथ और उनके बेटे की भी बीजेपी में जाने की अटकलें तेज हैं, तो क्या वो अपने बेटे के लिए बीजेपी में जाने का मन बना रहे हैं? क्योंकि एक लंबा सफर उन्होंने कांग्रेस में गुजारा है, ऐसे में जब कांग्रेस से उनके बेटे को भी टिकट नहीं मिला है तो क्या ये नाराजगी की बड़ी वजह मानी जा सकती है?
देखिए, जाहिर सी बात है, राज्यसभा का टिकट मांगा, उनको नहीं दिया गया, पीसीसी के पद से हटा दिया गया। अब कहीं ना कहीं संशय बना हुआ है कि सांसद का टिकट भी देते हैं कि नहीं। इसके लिए उन्होंने बताया जा रहा है कि सोनिया गांधी से भी मुलाकात की है, राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से भी मुलाकात की है, लेकिन कहीं ना कहीं बात नहीं बनी, इसलिए उनको राज्यसभा नहीं भेजा गया। तो इन सब के चलते नाराजगी काफी ज्यादा दिखाई दे रही थी। कई बार पीसीसी कार्यालय में कई सारी बैठकें हुई जिसमें वो मौजूद नहीं रहे, बड़े बड़े कार्यक्रम ऐसे हुए जिसमें कमलनाथ मौजूद नहीं रहे। तो ये सारी चीजें कई दिनों से देखने को मिल रही थी। इसके अलावा जब उनसे भी पूछा गया था कि आपका बीजेपी में जाने का मन है, तो उन्होंने यही कहा था, देखिए कुछ भी हो सकता है, अभी मैं इस बारे में कुछ भी नहीं कहूंगा।
जी
तो यानी कि राजनीति एक ऐसी चीज है जिसमें कब क्या हो जाए कुछ कोई भी अंदाजा नहीं लगाया जा सकता।
बिल्कुल, राजनीति में कुछ भी असंभव नहीं है। राजनीति में जो असंभव लगता है वो भी समय आने पर संभव हो सकता है। एक बड़ी खबर की ओर बढ़ेंगे, नीरज बने रहिए अब हमारे साथ। कमलनाथ के बीजेपी में जाने की अटकलें तेज हो गई हैं। कमलनाथ और बेटे के बीजेपी में जाने की अटकलें तेज हो गई हैं। कमलनाथ के बेटे Nakul Nath ने Twitter पर कांग्रेस के नाम से सोशल मीडिया का जो एक आइकन उन्होंने लगाया हुआ था कांग्रेस का, उसको हटा दिया है, जिसके बाद से ये अटकलें और ज्यादा तेज हो गई हैं कि कमलनाथ और उनके बेटे Nakul Nath बीजेपी में जा सकते हैं, पाला बदल सकते हैं। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता रहे हैं कमलनाथ, पूर्व मुख्यमंत्री भी रहे हैं मध्य प्रदेश के। ऐसे में कांग्रेस को ये बड़ा झटका लग सकता है मध्य प्रदेश में। वैसे ही इस समय कांग्रेस में गुटबाजी की तमाम खबरें सामने आ रही थी। नीरज हमारे साथ लगातार बने हुए हैं, दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं कमलनाथ। तस्वीरें हम तमाम आपको दिखा रहे हैं, ये वही सोशल मीडिया अकाउंट की तस्वीरें आप देख रहे थे जहां पर कमलनाथ ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट से कांग्रेस का चिन्ह हटा लिया है। नीरज हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। नीरज, कमलनाथ और उनके माफ कीजिएगा, कमलनाथ के बेटे ने भी अपने Twitter अकाउंट से कांग्रेस का नाम हटा लिया है, साथ ही साथ सोशल मीडिया का जो चुनाव चिन्ह उन्होंने लगाया हुआ था वो भी हटा लिया है। ऐसे में ये दावा और पुख्ता होता हुआ नजर आ रहा है।
जी बिल्कुल, जिस तरह से यदि आपको याद हो तो ज्योतिरादित्य सिंधिया ने जब भाजपा ज्वाइन की थी तो कहीं ना कहीं उन्होंने भी यही किया था कि सबसे पहले अपना जो Twitter हैंडल है, जो अब जो कि जिसे अब एक्स कहने लगे हैं, उस पर अपनी प्रोफाइल चेंज कर दी थी और सिर्फ पॉलिटिशियन लिख दिया था। अब ऐसा ही कहीं ना कहीं ऐसा ही नजारा जो है फिर से देखने को मिल रहा है, जिस तरह से Nakul Nath ने अपने Twitter हैंडल में बदलाव किए हैं। हालांकि पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ के Twitter हैंडल में फिलहाल बदलाव नहीं देखे गए हैं। उनके जो हैंडल है उसमें फिलहाल वो कांग्रेस का जिक्र उनके प्रोफाइल में किया गया है, लेकिन Nakul Nath ने अचानक जो है अपने प्रोफाइल में बदलाव किया है। इसके अलावा बीजेपी की यदि हम बात करें तो बीजेपी के नरेंद्र सलूजा हैं, उन्होंने भी ट्वीट कर कर उस पर जय श्री राम लिखकर कमलनाथ का फोटो उसमें डाला हुआ है Twitter पर। तो कहीं ना कहीं एक तरीके से अभिनंदन उनका करते हुए नजर आ रहे हैं। तो कई सारी चीजें हैं जो इस बात के प्रमाण दे रही हैं तो जल्द ही।
नीरज, कमलनाथ का जाना ही कांग्रेस के लिए एक बड़ा झटका होगा और जब कमलनाथ जाएंगे तो वो अकेले नहीं जाएंगे, उनके साथ तमाम समर्थक भी जाएंगे। तो ऐसे में कांग्रेस को कितना बड़ा नुकसान माफ कीजिएगा मध्य प्रदेश में होता हुआ दिख रहा है?
देखिए, मैंने आपको पहले भी कहा कि जिस तरह से यदि कमलनाथ जाते हैं तो एक तो छिंदवाड़ा उनका गढ़ रहा है, तो उनके साथ कहीं ना कहीं जितने भी प्रत्याशी जो चुनाव लड़ते हैं कांग्रेस के, माना जाता है कि कमलनाथ ही उनके जो है टिकट वहां से दिलवाते थे। तो तमाम विधायक छिंदवाड़ा के आसपास जो विधानसभाएं आती हैं तो कहीं ना कहीं उन विधानसभाओं के जनप्रतिनिधि और इसके अलावा जो पंचायत है उनके जनप्रतिनिधि नगर निगम है, नगर पालिका है, उनके जनप्रतिनिधि, यानी कि एक बड़ा कुनबा जो है पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ के साथ बीजेपी ज्वाइन कर सकता है। इस तरह की अटकलें जो है लगाई जा रही हैं और जिसका सीधा तौर पर जो फायदा बीजेपी को मिलने वाला है और इसका एक बड़ा नुकसान कांग्रेस को मिलने वाला है, क्योंकि कांग्रेस के पास जो एक बची कुची लोकसभा सीट थी वो भी अब कहीं ना कहीं गंवाने का डर कांग्रेस को सताने लगेगा।
जी
जी
नीरज, मध्य प्रदेश में अगर बीजेपी की सियासत देखें हम तो वो फिलहाल मजबूत स्थिति में है और बिहार में भी नीतीश का वापस आना, महाराष्ट्र में भी कुछ इसी तरीके का खेल हुआ था, तो ऐसे में अब मध्य प्रदेश में भी वही होता हुआ दिख रहा है। तो कांग्रेस को कमजोर करने की बीजेपी ने जो रणनीति बनाई है वो सफल होती दिख रही है और कांग्रेस के जो बड़े बड़े चेहरे हैं उनको अपने पाले में लाने के लिए बीजेपी की ये बड़ी नीति कामयाब होती हुई दिख रही है। लेकिन राजनीति हकीकत की अगर हम बात करें, राजनीतिक जमीन की अगर हम बात करें मध्य प्रदेश की, तो उसका कितना बड़ा फायदा बीजेपी को यहां पर होगा कमलनाथ के बीजेपी में आने से?
देखिए, बिल्कुल जाहिर सी बात है, कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक चेहरा ऐसा चेहरा है जो कहीं ना कहीं लोगों के जहन में जो है घर किए हुए है और इस तरह से ये माना जा रहा है कि आगामी लोकसभा चुनाव में जो प्रधानमंत्री का चेहरा है उसी पर जो है चुनाव लड़ा जाना है। और राम मंदिर जब से बना है तो कहीं ना कहीं लोगों का जो विश्वास है केंद्र सरकार के ऊपर वो और ज्यादा गहरा हुआ है। तो इसके बाद से यही माना जा रहा है कि बीजेपी अपनी पूरी मजबूत स्थिति में, लेकिन बीजेपी के लिए हमेशा से कहा जाता है कि 24/7 चुनावी मोड में रहती है और कोई भी मौका जो है गंवाना नहीं चाहती है। हालांकि जिस तरह से जब भी बीजेपी के नेताओं के जो बयान आते हैं तो वो कांग्रेस को कमजोर करने वाले नहीं, कांग्रेस को खत्म करने वाले होते हैं।
जी
यदि पीसीसी चीफ जो पूर्व पीसीसी चीफ कमलनाथ हैं वो बीजेपी ज्वाइन करते हैं तो कांग्रेस कमजोर नहीं होगी, लगभग खत्म होने की कगार पर मध्य प्रदेश में नजर आने लगेगी। जी।
बिल्कुल, कांग्रेस को अब काफी विचार विमर्श की जरूरत है। नीरज बने रहिए हमारे साथ, अगली खबर की ओर बढ़ते हैं। कमलनाथ की बीजेपी में शामिल होने की एक तरफ अटकलें तेज हो गई हैं। कमलनाथ पर दिग्विजय सिंह का यह बड़ा दावा सामने आया है। बीजेपी में शामिल होने की अटकलों को अफवाह बताया है दिग्विजय सिंह ने और उन्होंने कहा है कि बीजेपी में जाने की कमलनाथ की जो अटकलें हो रही हैं वो सब अफवाह है, सारी चर्चाएं बेवजह हैं। मेरी कल ही कमलनाथ से बात हुई है और वो ऐसा कुछ नहीं करने वाले हैं, इसलिए ये जो दावे हैं ये बेवजह हैं, बेबुनियाद हैं, अफवाह हैं। कमलनाथ पर दिग्विजय सिंह का ये बड़ा दावा सामने आया है। उन्होंने कमलनाथ को लेकर ये बड़ा दावा किया है कि बीजेपी में शामिल होने को लेकर जो भी अटकलें हो रही हैं, जो भी अफवाह, ये सभी अफवाह है।
ये कोई पलायन नहीं है। एक बात सुन लो, छिंदवाड़ा में है कमलनाथ जी तो जी ये तो आप लोग जो है ना, जब तक सनसनी खेज breaking news नहीं दोगे तो कौन देखेगा, कौन छापेगा। तो इसलिए breaking news के चक्कर में मत रहो। मेरी कल रात को कमलनाथ जी से बातचीत 10:30-11 बजे हुई है। वो छिंदवाड़ा में है और जिस व्यक्ति ने अपने राजनीतिक जीवन की शुरुआत नेहरू गांधी परिवार के साथ उनके पीछे साथ में खड़े होकर उस समय लड़ी थी जब पूरी जनता पार्टी और केंद्र की सरकार इंदिरा जी को जेल भेज रही थी। उस आदमी को आप कभी उम्मीद भी कर सकते हो कि ऐसा आदमी कभी कांग्रेस और सोनिया गांधी जी के परिवार को छोड़ के जाएगा, इंदिरा जी के परिवार को छोड़ के जाएगा? आपको उम्मीद भी नहीं करना चाहिए।
तो कमलनाथ के बीजेपी में जाने के अटकलों पर दिग्विजय सिंह ने बड़ा दावा किया है कि वो काफी लंबे समय से कांग्रेस से जुड़े हुए हैं, नेहरू के समय से वो कांग्रेस से जुड़े हुए हैं। ऐसे में बीजेपी में शामिल होने की जो अटकलें हैं वो सभी अफवाह हैं, ये सिर्फ मनगढ़ंत कहानियां हैं जो बीजेपी द्वारा ही फैलाई जा रही हैं। कमलनाथ के बीजेपी में जाने की अटकलें सिर्फ अफवाह है। नीरज हमारे साथ बने हुए हैं। नीरज, एक तरफ अटकलें तेज हो रही हैं, दूसरी तरफ कांग्रेस की तरफ से दावा किया जा रहा है कि कमलनाथ ऐसा कुछ नहीं कर सकते क्योंकि वो बहुत पुराने समय से, लंबे समय से कांग्रेस से जुड़े हुए हैं, यानी कि कांग्रेस को भी इस बात की खबर है और वो भी नहीं चाहते कि कमलनाथ कांग्रेस से हटकर बीजेपी में जाएंगे। इसलिए अब ये बात भी सामने आ रही है, ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि आला कमान से मनाने की जो कवायद है कमलनाथ को, वो अभी भी जारी रह सकती है।
देखिए बिल्कुल, जिस तरह से जो दिग्विजय सिंह का ये जो बयान आया है वो कहीं ना कहीं भावनात्मक ज्यादा नजर आ रहा है कि भावनात्मक दृष्टि से जिस तरह से कमलनाथ जी को वो बताते हुए इस बयान में नजर आ रहे हैं कि कांग्रेस ने उनको कितना दिया है और आप सबसे जो है कांग्रेस से जुड़े हुए हैं। हालांकि दिग्विजय सिंह को लेकर यदि बात करें तो ज्योतिरादित्य सिंधिया जब जो है भाजपा कांग्रेस छोड़कर उन्होंने भाजपा का दामन थामा था, तब भी दिग्विजय सिंह इसी तरह का जो है बातें करते हुए नजर आए थे कि सिंधिया को बहुत कुछ दिया है कांग्रेस ने, वो कहीं नहीं जा सकते। लेकिन उसके बावजूद सिंधिया जो है कांग्रेस जो है बीजेपी में शामिल हुए। अब ऐसा ही वही समय एक बार फिर से देखने को मिल रहा है जब Twitter हैंडल चेंज हो रहे हैं, दिल्ली मुलाकात के लिए जो उनके दौरे हैं उनको निरस्त किया जा रहा है और अचानक दिल्ली जाया जा रहा है। इसके अलावा दिल्ली में एक बड़ा महाअधिवेशन है जिसमें पूरे देश भर के जो है कार्यकर्ताओं को एकत्रित किया गया है, जिसमें पीएम मोदी जिसके समापन में रहेंगे और जिसका जो शुभारंभ है वो राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा करेंगे। ऐसे में कमलनाथ का जो है दिल्ली दौरा काफी महत्वपूर्ण हो जाता है और इसके चलते भी जो अटकलों का जो बाजार है वो काफी गर्म है। जी
बिल्कुल नीरज, देखना होगा कि आज दिल्ली दौरे पर कमलनाथ क्या गुल खिलाते हैं, क्या वाकई आलाकमान से उनकी मुलाकात होती है और वो कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हो सकते हैं, ये एक बड़ा सवाल है। अब देखना होगा कमलनाथ क्या फैसला लेते हैं आगे। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और जानकारी देने के लिए। तो लोकसभा चुनाव को लेकर लगातार तमाम राजनीतिक पार्टियां एक दूसरे पर सोशल मीडिया के जरिए वार पलटवार कर रही हैं। चुनाव से पहले बीजेपी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म Twitter पर एक वीडियो शेयर किया है जिसमें उन्होंने कांग्रेस पर बड़ा हमला किया है। लोकसभा चुनाव करीब है, ऐसे में सभी पार्टियां जमीनी स्तर पर जुड़ गई हैं और तमाम राजनीतिक दांव पेंच अपना रही हैं ताकि जनता को अपने पक्ष में लाया जा सके।
साहिबान कदरदान पेशे खिदमत है इस साल का सबसे बड़ा मुशायरा, घमंडिया मुशायरा।
अर्ज किया है, काला धन खा खा कर चमड़ी हो गई मोटी, काला धन खा खा कर चमड़ी हो गई मोटी,
वाह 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 वाह। वाह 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 वाह, क्या शेर है, काफी रिलेटेबल है यादव जी।
काला धन खा खा कर चमड़ी हो गई मोटी, काला धन खा खा कर चमड़ी हो गई मोटी।
सर जी फिर भी चुनाव आते ही चोरी कर ली टोटी।
पर्सनल नहीं होना है घुंगरू सेठ, पर्सनल नहीं होना है घुंगरू सेठ।
मुझे करना ही नहीं मुशायरा ये वाला।
गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है।
खबरों में आगे बढ़ेंगे। इन दिनों कांग्रेसियों के भाजपा में शामिल होने की खबरें आम हो चुकी हैं। अलग अलग राज्य और शहर से नेताओं का बीजेपी ज्वाइन करने का सिलसिला लगातार जारी है। इसी कड़ी में बालाघाट के युवा कांग्रेस नेता, कांग्रेस सेवा दल के पूर्व अध्यक्ष अनुराग चतुर मेहता ने अपने सैकड़ों समर्थकों के साथ बीजेपी का दामन थाम लिया। अमूमन ये होता है, अपनी पार्टी छोड़कर बीजेपी में शामिल होने वाले नेता सादे समारोह में भाजपा की सदस्यता ग्रहण करते हैं, लेकिन अनुराग चतुर्मेहता ने बाकायदा शानदार रैली निकाली, जिसमें डीजे और वाहनों के साथ उन्होंने बीजेपी में शामिल हुए। साथ ही साथ शहर का भ्रमण करते हुए भाजपा कार्यालय पहुंचे थे। बीजेपी कार्यालय में पूर्व मंत्री गौरीशंकर बिसेन, बीजेपी जिलाध्यक्ष रमेश रंगलानी और वर्तमान जिला अध्यक्ष रामकिशोर कावरे ने उन्हें बीजेपी की प्राथमिक सदस्यता दिलाई। तो गाजे बाजे के साथ बीजेपी में शामिल हुए हैं कांग्रेस नेता।
मैं बचपन से एक बात सोचता था, एक पुराना गाना है कि ताल मिले नदी के जल में, नदी मिले सागर में, और सागर मिले कौन से जल में कोई जाने ना। आज मुझे पता लग गया कि कहाँ कहाँ जाके मिलना जरूरी है। आप लोगों ने मुझे और मेरे परिवार को मेरे साथ जो कंधे से कंधा मिलाकर लगभग 15 वर्षों से राजनीति कर रहे हैं, उनको अपने हृदय में स्थान दिया, उसके लिए हृदय से आपका आभार।
खबर बुधनी से है, जहां पर नर्मदा जयंती महोत्सव में पूर्व सीएम शिवराज सिंह पहुंचे। ऐतिहासिक नर्मदा घाट पर जयंती महोत्सव कार्यक्रम में बड़ी ही धूमधाम से मनाया जाता है। इसमें हर साल की तरह इस साल भी पूर्व सीएम शिवराज सिंह शामिल हुए। शिवराज के पहुंचने पर बुधनी की जनता ने बहुत ही गर्मजोशी से उनका स्वागत किया। इस दौरान पूर्व सीएम शिवराज सिंह ने कहा, धरती पर स्वर्ग उतारना चाहता हूं और बुधनी को सबसे अच्छी विधानसभा बनाने का पूरा प्रयास करूंगा। उन्होंने कहा, नर्मदा के दर्शन मात्र से पापों से मुक्ति मिल जाती है।
नर्मदा जयंती की, माँ नर्मदा जयंती सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। माँ के चरणों में प्रणाम। नर्मदा जी हैं जिनके कारण
सभी से निवेदन है,
मध्य प्रदेश आज इतना आगे बढ़ पाया है। नर्मदा जी का जल जहाँ सूखे कंठों की प्यास बुझाता है, वहीं हमारे खेतों में फसलें लहलहाने का काम करता है। नर्मदा जी के पानी से बिजली भी बनती है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि नर्मदा जी के तट पर आके नर्मदा जी के दर्शन करते ही हम समस्त पापों से मुक्त हो जाते हैं। ऐसी मैया के चरणों में बारंबार प्रणाम और यही प्रार्थना है कि हम सब पर, मध्य प्रदेश की जनता पर, बुधनी की जनता पर कृपा और आशीर्वाद की वर्षा वो करती रहें, हमें सद्बुद्धि दे, सन्मार्ग पर चलाएं।
खबर अलीराजपुर से है, जहां पर जोबट विधायक सेना महेश पटेल आज विधानसभा के धमंता गांव पहुंची, जहां पर विधायक ने स्कूल का औचक निरीक्षण किया। गांव के एक व्यक्ति का घर जो किसी कारणवश जलकर राख हो गया था, वहां पहुंचकर उन्होंने व्यक्ति को आर्थिक सहायता प्रदान करते हुए विधायक निधि से राशि प्रदान करने और शासन की योजनाओं का जल्द से जल्द लाभ दिलाने की बात कही।
देखिए, पूरे ज़िले में कहीं न कहीं जो मध्याह्न भोजन मिल रहा है, चाहे शिक्षा में जो पढ़ाई का काम चल रहा है, तो जिस तरह से मैंने प्राथमिक और मिडिल में देखा है तो बच्चों की संख्या अनुपस्थिति ज़्यादा प्राप्त हुई है। और जिस तरह से भोजन का मीनू जो आज जो मिलना चाहिए वो ना होकर कुछ और ही दिया जा रहा था, जैसे बालर की फली रस वाली बना के दी गई है।
बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। लगातार खबरों के लिए बने रहिए TV27 के साथ।